प्यारे बच्चों, जेसीईआरटी के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। आज हम पर्यावरण अध्ययन कक्षा चार के पाठ 21 परमा के खेत पढ़ेंगे और जानेंगे कि धान की खेती किस प्रकार की जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं। जून का महीना है और आज सुबह से ही बहुत गर्मी है। परमा अपनी कमीज उतारकर घूमने लगा। हवा लगने पर उसे कुछ राहत मिली। परमा के पिताजी किसान हैं और उसके पिताजी सुबह से ही लकड़ी के हल की मरम्मत में लगे हुए हैं। वे हर बार की तरह धान की फ़सल उगाने की तैयारी में लग गए हैं। अभी धान का बीज बोना है, जिससे बिचड़े तैयार होंगे। इसलिए वे पहली वर्षा से पहले ही खेत की जुताई कर चुके हैं। कल उसकी एक बार फिर से हल से जुताई करेंगे और जुताई करने के बाद उसमें खेतों में बड़े बड़े ढेले हो, हो जाते हैं। उन ढेलों को लकड़ी के हथौड़े से चूर चूर करना होता है। तो परमा भी इस काम में अपने पिताजी की मदद करने वाला है। चलिए अब हम पाठ में आगे बढ़ते हैं। पृष्ठ संख्या 123 में पहले कुछ प्रश्न पूछे गए हैं, तो इसकी चर्चा कर लें। प्रश्न है कि परमा के इलाके में लकड़ी के बड़े हथौड़े से मिट्टी के ढेले को चूर चूर किया जाता है, आपके इलाके में कैसे किया जाता है? तो बच्चों, मेरे इलाके में भी लकड़ी के जो बड़े बड़े हथौड़े होते हैं उसी से मिट्टी के ढेले को चूर चूर किया जाता है। कभी कभी कुदाल के पिछली भाग से भी मिट्टी के ढेले को चूर चूर किया जाता है। तो आपको पता करना है कि आपके इलाके में ये कैसे किया जाता है। दूसरा प्रश्न है कि किसी किसान या अपने बड़ों से पूछो कि उनके इलाके के खेतों में क्या-क्या उगाया जाता है। तो बच्चों, मेरे आसपास मैंने देखा है कि किसान जैसे ही धान की कटाई कर लेते हैं उसके बाद वे गेहूं उगाते हैं और कभी-कभी मैंने ये भी देखा है कि वे दलहन की भी खेती करते हैं और आलू की भी खेती करते हैं। तो बच्चों, आपको भी अपने आसपास के खेतों में क्या-क्या उगाया जाता है ये पता करना है। उसके लिए खेतों को कैसे तैयार किया जाता है ये भी आपको पता करना है। पाठ में अब हम खेती के कौशल पढ़ेंगे। बच्चों, जैसा कि आपको पता है कि परमा के पिताजी इस बार धान के बीज बोएँगे, तो चलिए हम भी सीखते हैं कि वे धान की खेती करने के लिए क्या-क्या करते हैं। तो सबसे पहले वे बिचड़ा बोने के हिस्से की जुताई करके फलका करेंगे। तो खेत की जो जुताई करने क्यों की जाती है? ताकि जो मिट्टी है, नीचे की मिट्टी ऊपर, ऊपर की मिट्टी नीचे हो जाए, वो फलका हो जाए।
जिससे कि बीज जब हम बोएँगे तो बीज को अच्छे प्रकार से हवा, पानी, खाद मिल पाए। जुताई करने के बाद जो बड़े बड़े मिट्टी के ढेले बनते हैं, उसे लकड़ी के हथौड़े से तोड़कर छोटा किया जाएगा और इस काम में परमा की माँ भी मदद करेंगी और परमा खुद भी अपने पिताजी की मदद करने वाला है। अब देखते हैं कि इसके बाद पिताजी और माँ मिलकर गोबर की खाद डालेंगे और अब खेत तैयार हो गया है। अब पिताजी उसमें धान के बीज को छींटेंगे और बैलों की सहायता से मैर यानी पट्टा चलाएँगे। तो पट्टा या मैर चलाने से जो आ, मिट्टी है वो समतल हो जाएगा और धान के बीज उसमें ढक जाएँगे। खेती के इन सभी कामों को देखकर परमा को भी हल चलाने की इच्छा होती है और वह पिताजी के साथ साथ चलता है और हल की मुठिया पकड़ लेता है, पर शायद वह अभी छोटा है। बच्चों, अपने आसपास आपको पता करना है कि बैलों के अलावा किन किन चीज़ों से हल चलाया जाता है। आप देखते होंगे कि ट्रैक्टर के द्वारा भी आजकल खेतों को जोता जाता है। बीज बोए लगभग 20 दिन हो गए हैं। वर्षा होने के साथ ही बीज अंकुरित होकर छोटे छोटे पौधों में बदल चुके हैं। काफ़ी घने पौधे उगाए हैं। पिताजी को आशा है कि इस बार मानसून की अच्छी वर्षा होगी और धान की रोपनी का काम समय पर कर लिया जाएगा। धान के पौधों को बढ़ता देखकर परमा बहुत खुश है। बिचड़ों को रोपने के लिए पिताजी खेत की तैयारी में लगे हुए हैं। चारों ओर से वर्षा जल को संग्रहित करने के लिए मेढ़ को बाँध दिया गया है। पिताजी खेत में पानी को रोककर इस प्रकार रखे हुए हैं और वे हर रोज खेत की जुताई कर रहे हैं ताकि खेत में कीचड़ तैयार हो जाए और आसानी से इन बिचड़ों की रोपनी की जाए। तो बच्चों, इस वीडियो में हमने धान की खेती के लिए खेत तैयार करने के सारे प्रक्रिया को देखा। अगले वीडियो में हम धान की रोपनी से लेकर धान की कटाई की सारी प्रक्रिया को जानेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।